कि ये जो कोई भी है ना इसे घर बुलवाओ फिर इस तरह बाते करना फोन पर जमल से बात कर रहीं जमल से या उसके भाई से क्या मैंने तुमारी बाते सुन नहीं थी पता चल गया मुझे अब सबसे कह और इसके घरवालों को बुलाओ लेकिन वहीं लेकिन नहीं मैं कॉंसर रखना डाल रहीं जहां शादी करनी है कर लो नहीं वो मैं जमल का फॉन आए तो मेरी बात करवाना या खुद ही कह दे ना उसे जी कह दूंगे बस जल्दी जाओ अपने घर यह क्या है अब अब मुझे ठीक से बताओ कि मसला क्या है आँटी फारस बिसनस में इतना बिसी रहते है आज कर मैं बस उनको डिस्टरब नहीं करना चाहती ओहो यह बात है चलो देखो अगर तुम उससे इस वज़ा से नाराज हो तो कोई बात नहीं आफटर आल तुम दोनों फ्रेंज रहे हो तुम्हारा तो फारस से नाराज होने का पूरा-पूरा हक बनता है भई लेकिन आउन्टी फारस का नेचर बहुत चेंज हो गया है आपको तो बता ही है फारस पहले कितने फ्रेंडली हुआ करते थे इतने केरिंग इतने लवेंग बतानी अब ऐसा क्या हुआ है कि फारस बहुत चुप-चुप रहने लगें और खपी का बार तो बहुत रूड हो जाते हैं हाँ बैटा अचली ये नई जगा है ना और फिर ये उसका अपना घर भी नहीं है जाहिर है जमाल भाई और मनाज़ा के सामने थोड़ा हैसिटेट भी करता होगा ना लेकिन जब हम यहां नए घर में शिफ्ट हो जाएंगे ना फिर देखना वो बिलकुल चेंज हो जाएगा तो आटी आप लोग कब शिफ्ट हो रहे हैं? बहुत जल्ब इसलिए तुम्हे यहां आई हो रहली? और तुम्हे पता है उस नए घर की सारी इंटियर डेकरेशन में तुम्हे करवाओंगी ठीक है हम दोनों मिलकर करेंगे डान अजया है यहाँ पारिस आप मुझसे मजाग करेंगे तो दिन के बाद आपकी जमल से मंगीनी होने वाले हैं और आप यहाँ खड़े मुझे फूल पेश करेंगे जिजहारे मुहबत करेंगे वाओ अवव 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 जयो हो गया, रिलेक्स यार कहसे रिलेक्स करूं आपने मुझसे उता आप जमल से बात करेंगे अपने पेड़ेंट्स को समझाएंगे लेकिन नहीं, कुछ नहीं हो सका आप से मैंने कोशश की थी, लेकिन बात बन नी सकी बात नी बन सकी क्या मतलब है इस बात का, आप यहां मेरे साथ क्या करें, जाएं, अपनी जमल के पास, उसी के साथ रहें, मुझ सही गलती होगी कि मैंने आपके उपर एतबार किया, अरीबा, ऐसे भेर मत करो यार, तो फिर आप बताएं, कैसे भेर करूँ मैं, क्या करूँ मैं, मंगनी तो है निका तो नहीं हो रहा न, मंगनी तो जब देल चाय तूट जाती है, रेली, और नहीं तो क्या, भी मॉम थोड़ा है, सारी जिंदगी उन्हेंने जमल को देखा है भाव के रूप में, अब उन्हें किसी नई लड़की को तसाफर करना मुश्किल होगा है, जो भी है फारस, यह सब आपकी वज़ा से हो रहा है, और अगर आप मुझसे मुहबबत करते हैं तो आपको मेरे लिए स्टैंड लेना पड़ेगा, और मैं लोगा, तुम्हें किसने का मैं तुम्हें तुस धुका करूँ मैं, पता नहीं, कब लेंगे आप स्टैंड मेरे लिए, यार हालात दिन बर दिन खराब होते जारें, मुदर जमल के घर वाले, मेरे लिए रोहान का रिष्टा लेकर आना चाहते हैं, मैं उसे पहले ही जमल से बात कर लूंगा, मुझ पर अतबार है, बहुत एतबार है, इसलिए तो अपनी दोस्त के साथ ऐसा कर रही है, यह सब मैंने अब यह तो ले लो, थेंक यू, वाकम, आपकम, तरें से ले, आप, फारेस, मैं पहनूँ की क्या, इंगेजमेंट पर पहने के लिए मेरे पस एक भी धंग का जोड़ा नहीं है, अरेस, मैं क्या परशानी की बात है, अब ही चल कर तुमें शापिं कर वालते हैं, यह देखो, यह कैसी है, अच्छा, तो हम यहां जम्मल के लिए रिंग लेने आये हैं, यह रेपा, एकदा मुस्ता नाव चाहिए करें यार, पुरी बात सुनलो, तो? यह जम्मल के लिए, यह तुम्मारे लिए है, क्या वाकई? यह रहा, अब सिरफ तुम मेरी मरी तरव, लाव मैं पराता हूं, मेरा दर्द है तेरा, बस तेरा दर्द है मेरा